दोस्तों, बॉलीवुड जो है वो अलग अलग चीज़ों पे बहुत ही कम काम करता है। या अपनी फ़िल्मों में एक्सपेरिमेंट करना, इसका ज़्यादा एक्सपीरियंस बॉलीवुड को नहीं है। और अगर किया तो भाई वो पिटेगी। इसलिए बॉलीवुड ने सोचा कि भाई मूवी के ऊपर एक्सपेरिमेंट करने से अच्छा है कि मूवी के नाम के ऊपर ही एक्सपेरिमेंट करते हैं। और फिर बॉलीवुड ने एक ऐसी मूवी निकाली जिसका नाम रखा kuttey. इस फ़िल्म का ये यूनिक नाम ही लोगों को अट्रैक्ट करता है कि भाई लोग सोचते हैं कि ये कैसा नाम है तो ये कैसी मूवी है। और तो और पब्लिक के लिए भी मुश्किल। थिएटर में मूवी का टिकट निकालने के लिए क्या बोलेंगे कि भाई दो कुत्ते दे दो, एक कुत्ते दे दो, तीन कुत्ते दे दो। तो ऐसा होगा कि मूवी के नाम पे पता नहीं कितने लोगों ने गालियां भी दी वो। यहाँ पे इस बात का कोई भी आइडिया नहीं है कि इस मूवी का नाम kuttey क्यों रखा गया। एनीवेज दोस्तों, मूवी के नाम के बारे में बाद में सोचते हैं, बात करते हैं मूवी कैसी है और मूवी आपको देखनी चाहिए या नहीं। तो देखिए, सबसे पहला टिप आपको दे दूं कि अगर आप मूवी देखना चाहते हो तो ऑब्वियसली फैमिली के साथ ये मूवी देखने मत जाना। आप अकेले हो, फ्रेंड सर्कल के साथ जा रहे हो तो ठीक है, क्योंकि मूवी जो है वो पूरी तरह से ए अंडर रेटेड मूवी है, जहां मूवी की शुरुआत जो है वो गालियों से होती है और एंड जो है वो सेक्स सीन से। और अगर ऐसी फैमिली लेके घर वालों के साथ जाओगे तो ऑब्वियसली वहीं पे आपको कुत्ते कमीने तो सुनना ही पड़ेगा। तो चलिए बात करते हैं फिल्म के बारे में। kuttey फिल्म जैसी कहानी जो है वो बॉलीवुड में एक्चुअल में वर्क करती है, जो कि डार्क सस्पेंस और गाली गलौज वाली फिल्में जो है वो ज्यादातर कल्ट फिल्में होती है, लेकिन अपना कलेक्शन वो कमा लेती है। तो बात करें फिल्म की कहानी के ऊपर, तो फिल्म में एक वैन दिखाई गई है जिसके अंदर करोड़ों रुपए और उसे चुराना चाहते हैं चार गैंग, जो चारों जो है वो इस वैन के पीछे पड़े हैं उन पैसों को चुराने के लिए। अब यहाँ पे हर किसी का अपना अलग अलग रीजन दिखाया गया है जहाँ पे उसको पैसों की कितनी जरूरत है। तो उसके पास एक ही ऑप्शन होता है कि पैसों से भरी हुई इस वैन को चुराना है। लेकिन एक बात है कि ये फिल्म आपको एक मिनट भी बोर नहीं करती। ये इस फिल्म का एक पॉजिटिव रीजन आप बोल सकते हो, लेकिन इसका एक नेगेटिव पॉइंट ये निकलता है कि फिल्म के जितने भी कैरेक्टर्स है उनको समझने में हमें थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि फिल्म में कैरेक्टर डेवलपमेंट पे ज्यादा फोकस नहीं किया गया है। बात करें फिल्म के एक्शन सीन्स की, तो सॉरी एक्शन सीन्स तो है ही नहीं, बस फिल्म में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बस फायरिंग ही चली है, गोलियां ही चली है। लेकिन जिस तरीके से उसको प्रेजेंट किया गया, जिस तरीके से कैमरा एंगल्स डाले गए, जिस तरीके से सिनेमाटोग्राफी की गई, हमें बड़े पर्दे पे बहुत ही अच्छा नजर आता है। इस फिल्म की कहानी जो वो पूरी तरह से एक नाइट की है, यानी कि जो कुछ होता है सब कुछ एक रात में होता है। इसलिए जिस तरीके से लाइटिंग्स का फोकस किया गया, कैमरा एंगल्स रखे गए, सिनेमाटोग्राफी की गई, वो काबिले तारीफ है। यानी कि अगर आप ये फिल्म देखने के लिए थिएटर में जाओगे तो ऑब्वियसली हंड्रेड परसेंट आप सेटिस्फाइड होकर ही बाहर आओगे। ये फिल्म आपके दिमाग को बिजी कर लेती है। अब इस वैन में रखे गए पैसे चुराने के चक्कर में ये चारों गैंग जो है वो आखिर में आमने सामने आ जाते हैं। तो अब ऐसे में उस वैन में रखा हुआ पैसा किसका होगा, कौन चुराएगा, कौन लेगा, ये आपको फिल्म देखने के बाद ही समझ में आए। ये जानने के लिए आपको फिल्म देखनी पड़ेगी। अब देखिए, पहली बात तो ये फिल्म जो है ए रेटेड है, तो कोले कोले बच्चे इस फिल्म को देखने के लिए नहीं जा सकते। तो वैसे भी फिल्म के मेकर्स ने इस फिल्म को थिएटर में रिलीज क्यों किया वही समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि ये जो मूवी है वो ओटीटी प्लेटफॉर्म टाइप जैसी मूवी है। इसे थिएटर में रिलीज करने से अच्छा था कि ओटीटी प्लेटफॉर्म पे रिलीज करते, शायद कोले बच्चे या फिर और भी ऑडियंस देखती तो शायद ज्यादा वॉच टाइम मिलता। फिल्म में थोड़ी बहुत कॉमेडी दिखाई गई है जहां पे आपको हंसी तो आती है, लेकिन ये कॉमेडी जो है वो गैंग्स ऑफ वासेपुर टाइप जैसी कॉमेडी है, यानी कि आपको यहाँ पे कोई प्योर कॉमेडी नहीं मिलेगी। ओवरऑल दोस्तों कहने का मतलब ये है कि फिल्म आप देख सकते हो, आपको ये फिल्म डेफिनेटली अच्छी लगेगी। बस फैमिली के साथ मत जाना, अकेले या फिर अपने फ्रेंड्स के साथ जाना।
और अगर नहीं देखनी तो कोई बात नहीं, ओटीटी पे आने का इंतजार करो, फिर देख लो, वो भी अकेले में या फिर हेडफोन्स लगा के, क्योंकि मूवी देखने के बाद तो घर वाले आपको ज़रूर कुत्ते ही बोलेंगे। तो दोस्तों आप में से कितने लोगों ने ये फिल्म देखी है, क्योंकि ये फिल्म जो है वो फ्राइडे में रिलीज हुई है और मैं आज इसका रिव्यू कर रहा हूँ, दो दिन ज़रा टाइम नहीं था। तो आप में से कितने लोगों ने मूवी देखी और आपको कैसी लगी ये आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।